जय हिंद, आप सभी का फिर से स्वागत है for creative studies के एक नए एपिसोड में।
आज के एपिसोड में हम लोग देखने वाले हैं BHIC 112 के लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आने वाले एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। और ये सेशन आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। क्यों? क्योंकि इस सेशन के माध्यम से हम लोग जानने वाले हैं कि अब तक के एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और क्वेश्चंस कहाँ से पूछे जाते हैं, क्लासेस कहाँ से करनी होगी, क्लासेस कहाँ मिलेगी और किन-किन बिंदुओं पर हम लोग को ध्यान देनी चाहिए, कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जिस पे हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करनी चाहिए। इन तमाम बिंदुओं को हम लोग एक एक करके एक्सप्लेन करने वाले हैं। ये सेशन आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होगी, तो धैर्य बना के रखिए, थोड़ी ही समय लूँगा मैं आप सबों का, इसमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो ध्यानपूर्वक सुनिए मेरी बातों को, मैं क्या-क्या बोलने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए, इस सब्जेक्ट के लिए मैंने क्या किया है, आप सबों को समझाने के लिए, आप सबों को दिखा के अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए मैंने क्या किया, एग्जाम्पल के तौर पर रिसेंटली जो एग्जाम हुई है उसके क्वेश्चन पेपर को लाया हूँ, ताकि इसके माध्यम से आप सभी को आसानी से दिखा के समझा सकूँ, है ना, कि क्या पैटर्न है, क्या सिलेबस है, इसके बारे में मैं बता पाऊँ। ओके, जो रिसेंटली एग्जाम हुई है जून 2023, उसके क्वेश्चन पेपर है ये। ओके, आप पीडीएफ से डाउन, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन वहाँ से मेरी बातों को नहीं समझ पाओगे। तो मैं क्या-क्या बोलने वाला हूँ, क्या-क्या बताने वाला हूँ, उनको सुनना बेहद ज़रूरी है, वही तो इम्पोर्टेंट है। तो ध्यानपूर्वक मेरी बातों को सुनिए। सबसे पहली बात, ये सब्जेक्ट का नाम है आपका भारत का इतिहास पार्ट 7, ठीक है। इसमें 605 से 750 तक के बारे में दिए होंगे। ओके, तो इस सब के बारे में आपको पता ही होगा। और 100 अंकों का एग्जाम होते हैं, 3 घंटे का समय दिया जाता है, 5 सवालों के उत्तर इसमें बनाने होते हैं, ठीक है। तो एग्जाम हॉल में आप इसको नोट जरूर पढ़िएगा, हर सब्जेक्ट में अलग-अलग तरीके से दिए होते हैं। इसमें 5 सब्जेक्ट 5 क्वेश्चन बनाने होते हैं, ठीक है। तो आप अपने इस तरह से बना सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग पहले कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं, है ना। एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग क्वेश्चन को समझते पहले, उसके बाद मैं आगे की प्रक्रिया भी समझाऊंगा, आगे क्या क्या बताने वाला हूँ उसको भी समझेंगे, ठीक है। तो देखिए, पहला सवाल कहा जाता है, 17वीं से 18वीं सदी के संस्कृत साहित्य पर एक लेख लिखे। देखिए, ये संस्कृत साहित्य पर जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपके सब्जेक्ट में ही जो है ना 17 से 18वीं शताब्दी का ही दिया गया है। तो ये क्वेश्चन एक बार और रिपीट हुई है, एक बार मतलब पूछे गए हैं तो आपका दोबारा रिपीट हुआ है, हो सकता है आपके सेशन में भी रिपीट करे, तो इसको देख लीजिएगा। ओके, तो आपको इसका आंसर सब कहाँ से मिलेगा वो भी मैं बताऊंगा, थोड़ा सा धैर्य बना के रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जाता है, बहमनी साम्राज्य के पतन के उपरांत दक्षिण में राजनीतिक गतिविधियों पर एक लेख लिखिए। चलिए हम लोग दो क्वेश्चन को देखें, तीसरा क्वेश्चन को भी लिख देते हैं। राठौर विद्रोह के स्वरूप की समीक्षा कीजिए। देखिए, अब मैं इसके बारे में चर्चा करता हूँ, इसकी क्लासेस कहाँ से मिलेगी। देखिए, मैंने इसकी क्लासेज जो है BHIC 112 का जो है ना लगभग लगभग 22 प्लस 22 या 3 4 ऐसे कुछ सेशन अपलोड कर रखा है, ठीक है। उसमें आपको थंबनेल में हो सकता है कि थोड़ा जैसे कि BHIC कुछ और देखने को मिले, जैसे BHIC 133 या 134 देखने को मिले तो हो सकता है। देखिए, हिस्ट्री में है क्या, हिस्ट्री तो बदलेगा नहीं, चाहे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आप अगर 10th में पढ़ोगे या ग्रेजुएशन के पढ़ोगे या IGNOU के यूनिवर्सिटी में पढ़ोगे या तो कोई और यूनिवर्सिटी में पढ़ोगे तो बात वही बताएगा, वही समझाएगा, वही हुआ होगा, है ना। तो वही बातें हैं, आप थंबनेल पे ना जाएंगे, आपको जो प्लेलिस्ट में मैंने तैयार कर रखा है जो उसमें जितने सेशन है वो सारे के सारे आपके सिलेबस में है, इंक्लूड है, वो आप देख सकते हो, कवर कर सकते हो, ठीक है। तो आपका वो करना बेहद ज़रूरी है। आपका मैंने क्या किया है, जो यूनिट वाइज भी कवर करवा रखा है, चैप्टर में जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होने वाले उसको मैंने एक्सप्लेन किया है। इसके अलावा जो मैंने क्या किया है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैंने खुद से अपने आंसर मैंने खुद से बनाया है, मैंने खुद से रेडी किया है, तैयार किया है, उसके बाद मैंने एक्सप्लेन किया है। जैसे मराठा साम्राज्य के बारे में हो गया, बंगाल के बारे में हो गया, और सब चीज़ें ऐसे हैं जैसे बहमनी साम्राज्य हो गया, ये सब मैंने अपने हैंड राइटिंग नोट से बना के सबमिट किया, बना के मैंने एक्सप्लेन किया, वो बहुत ही सरल तरीके से, आपके स्टडी मटेरियल में नहीं, मैंने अपने खुद से बनाया है। मेरा जो बनाया हुआ है ना उसमें आप देख सकते हो कितना ईजी लैंग्वेज में मैंने बताया भी है, आप देखोगे ना तो खुश हो जाओगे, ठीक है। तो खुश होना है और पास भी होना है, दोनों मैंने उसको देख के किया है। तो आप लोगों को मैं यही सजेशन दूंगा कि वो सारे के सारे क्लासेस आपको करनी ही है, करनी ही है। इसका प्लेलिस्ट भी तैयार कर दिया गया BHIC 112 के नाम से। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ सबसे ऊपर में मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करने के बाद आप आसानी तरीके से सारे के सारे क्लासेस कर सकते हैं। वो जरूर करना है सारे के सारे क्लास, ठीक है, वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और इसके बाद और क्या अपडेट करना है उसके बारे में भी मैं बता देता हूँ। पहले कुछ क्वेश्चन और देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में कहा जाता है, इस पर किन्हीं दो पर टिप्पणी लिखने के लिए कहा जाएगा, ठीक है, दो सौ शब्दों में। ये जहांगीर नामा, ये भी मैंने अच्छे से बताया है। कारखाना हो गया, शिवाजी, ये बहुत अच्छे से शिवाजी के बारे में मैंने एक्सप्लेन किया। लगभग तीन से चार सेशन जो सिर्फ मराठा साम्राज्य के बारे में बताया है, कैसे कैसे आगमन हुआ, कैसे मराठा में कौन कौन शिवाजी, साहू जी सब कुछ आया, वो उसके बारे में भी मैंने बताया है। और अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी, इसके बारे में भी मैंने ई आई सी के बारे में क्या हुआ था बंगाल में, ये सब बंगाल के बारे में बताया मैंने, बहुत अच्छे से बताया है, उसको जरूर देखिएगा, आपको फ्यूचर में भी काम देगी ये मेरी जो सेशन सजेशन बना मतलब सेशन बनाया है। अगर उसका नोट्स भी तैयार करते हैं तो आपको फ्यूचर में काफ़ी काम देने वाली है, ठीक है, उसको जरूर देख लीजिएगा। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को जाने से पहले आपको मैं एक और बात बता दे रहा हूँ। आपको जो रिसेंटली आप क्या किए हो, असाइनमेंट बना के सबमिट किए हैं, है ना, असाइनमेंट जो क्वेश्चन दिए होंगे उनका जो ना क्वेश्चन जरूर पढ़ कीजिएगा, क्वेश्चन नहीं पढ़ना उसका आंसर भी पढ़ना है <laughs> है ना, तो उसको देख लीजिएगा, उससे क्या होगा आपके लगभग एक से दो क्वेश्चन उससे हेल्प मिल जाएगी। लगभग आप देखे होंगे, आप एक सौ बारह पे आप एग्जाम दे रहे हो, थर्ड ईयर के स्टूडेंट हो, है ना, तो आप इतने सब्जेक्ट के एग्जाम दे चुके होंगे, तो आप असाइनमेंट में मिला के देखना, जरूर ना जरूर एक से दो क्वेश्चन मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा, ninety nine point nine nine भी नहीं, हंड्रेड के हंड्रेड परसेंट कम से कम एक से दो क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा, कम से कम एक। तो समझ सकते हो बीस नंबर का तो वही रखा हुआ है, और कहाँ जाए भाई, समझ रहे हो ना। चलो, तो वही बातें हैं, यही खासियत है एफ सी एस की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जाता है, सत्रहवीं सदी में हिंद महासागर में व्यापारिक संजाल में भारतीय उपमहाद्वीप की केंद्र भूमिका की विवेचना कीजिए। ओके, उसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जाता है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में कहा जाता है, अठारहवीं सदी में वैष्णव भक्ति संप्रदाय में आए परिवर्तनों पर लेख लिखिए। ये भी भक्ति आंदोलन क्या था, भक्ति संप्रदाय क्या था, इसके बारे में भी मैंने बहुत अच्छे से बताया है अपने हैंड राइटिंग नोट्स से, है ना, तो देख सकते हो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जाता है, सत्रहवीं से अठारहवीं सदी में पूर्वी भारत में मंदिर निर्माण की गतिविधियों पर एक लिखे। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको अच्छे से देखना है आपको। फिर टिप्पणी के लिए कहा जाता है किन्हीं दो पर हुंडी, उससे नूरजहां, शाही शिविर और कृषि संकट। ये सब आपको इस तरह से क्वेश्चन देखने को मिलता है। टोटल आठ सवाल पूछते हैं, आठ में से पाँच सवालों के उत्तर देने हैं। आपको मैं दावा के साथ बोल सकता हूँ, आप मेरे जो क्लास करवाए उसमें पाँच आपको आसान से लिख सकते हो। आपके सेशन में भी आपके मेरे पढ़ाए हुए पाँच क्वेश्चन जरूर आएंगे, ठीक है। तो उस सेशन को जरूर देख लीजिएगा और इतना जो मैंने बताया उसको कवर कर लेते तो आप अच्छे कर से अच्छा खासा मार्क्स लाएंगे, ठीक है। तो चलिए यही रहा, इस तरह से आपका मैंने बताया कि किस तरह से कैसे कैसे क्या करना है चाहिए, तो उसको मैंने समझा दिया। उम्मीद करता हूँ आप सभी समझ चुके होंगे आसानी तरीके से, सरल भाषा में मैंने जो समझाने की कोशिश किया और जो जो मैंने बातें को कहा है उसको आप ज़रूर फॉलो करेंगे। अगर आप सही में मेरी बातों को फॉलो करना चाहते हैं, मतलब अच्छे मार्क्स पाना चाहते हैं, तो मेरी बातों को जरूर फॉलो करना, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन में बस इतना ही रहने देंगे। उम्मीद करता हूँ आज के सेशन आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद हुआ साबित हुआ होगा। और एक रिक्वेस्ट है, जो भी इस चैनल में पहली बार आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर हिट करें। सेशन अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिए, कमेंट के माध्यम से किसी प्रकार का डाउट हो या किसी और सब्जेक्ट की क्लासेस चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।